सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल GURUJI WORLD में। साथियों, स्टैटिक जीके के 50 ऐसे क्वेश्चंस आज हम लोग इस क्लास में देखेंगे जो परीक्षा में आपसे पूछे जाएंगे। और साथियों, एक एक क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर एक अच्छे लेवल का देखेंगे। जिस प्रकार के परीक्षा में प्रश्न आजकल पूछे जा रहे हैं, डिट्टो उसी प्रकार के प्रश्न साथियों इस क्लास में आप लोग देखेंगे। और ये कह सकता हूं मैं साथियों कि अगर इस क्लास के 50 क्वेश्चन आप लोग तैयार कर लेते हैं तो ये समझ लीजिए कि परीक्षा के 4 से 5 प्रश्न इसी क्लास से फंसेंगे। तो क्लास आपकी शुरू हो चुकी है और पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। आपसे पूछा जा रहा है कि नोबेल शांति पुरस्कार किस नगर में दिया जाता है, बताने की कोशिश कीजिए। चलिए यहां पर अगर बात करते हैं साथियों, नोबेल शांति पुरस्कार साथियों किस नगर में दिया जाता है, तो ओस्लो नगर में दिया जाता है। इसलिए सही जवाब आपका जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अगर बात अगर बात करें साथियों कि नोबेल पुरस्कार जो होता है ना, ये किसके द्वारा दिया जाता है, तो नोबेल फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। और किसकी याद में दिया जाता है, तो अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है। और कब से इसकी शुरुआत की गई साथियों, तो आपको ध्यान रखना है 1901 से इसकी शुरुआत की गई। उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताइए। पूछा आपसे जा रहा है कि किसी भी क्षेत्र में असाधारण एवं लब्ध प्रतिष्ठित सेवा के लिए किसी व्यक्ति को राष्ट्रपति द्वारा प्रदत्त सर्वोच्च असैनिक पुरस्कार का नाम है, इसके बारे में आपको बताना है, क्या साथियों उसका नाम है, बताइए। चलिए तो आंसर की अगर बात करते हैं तो आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। आंसर जिनका भी यहां पर ए है तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए उसके बाद देखिए कि प्रवासी भारतीय की सहायता, सहायतार्थ भारत समुदाय कल्याण कोष कब अस्तित्व में आया, तो भारत समुदाय कल्याण कोष साथियों कब अस्तित्व में आया ये आपसे पूछा जा रहा है, तो 1 जनवरी 2009 को अस्तित्व में आया। इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आपसे पूछा जा रहा है साथियों कि निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है, बताइए भाई कौन सी जोड़ी इसमें से सुमेलित नहीं है। जल्दी से करेंगे इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका क्या हो सकता है, बताइए। साथियों एक बार आप सभी लोग इस क्लास को एक बार लाइक करके क्लास को शेयर अवश्य कर देंगे। ठीक है साथियों, अगर बात करते हैं यहाँ पर ग्रीन पार्क कहाँ पर है, देखिए मुझे मैंने देखा पहला वाला बिल्कुल सही था क्योंकि बारामती स्टेडियम साथियों कटक में है, सवाई मानसिंह स्टेडियम साथियों जयपुर में है, नेहरू स्टेडियम साथियों चेन्नई में है। लेकिन जैसे नजर पड़ी ग्रीन पार्क पर तो साथियों ग्रीन पार्क लखनऊ में थोड़ी ना है। ग्रीन पार्क कहां पर है साथियों, यूपी के कानपुर में है। इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए कि ना खत्म होने वाली कहानी किसकी आत्मकथा है, बताइए। ना खत्म होने वाली कहानी नामक आत्मकथा साथियों किसकी है? तो वीपी सिंह की है साथियों। किसकी है? वीपी सिंह की है, इसलिए सही जवाब आपका जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। ठीक है साथियों, चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि मोहिनी अट्टम नृत्य मूल रूप से विकसित हुआ है। तो साथियों मैं आपको कई बार करवा चुका हूं, मोहिनी अट्टम की अगर बात करते हैं ना तो ये साथियों केरल में विकसित हुआ है, इसलिए जिनका भी आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर बी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगर बात करें साथियों भारत के संगीत नाटक एकेडमी के द्वारा कितने शास्त्रीय नृत्य हैं, कितने शास्त्रीय नृत्य को मान्यता दी गई है, तो आठ शास्त्रीय नृत्य को मान्यता दी गई है। कौन कौन से? कथकली है, भरतनाट्यम है, कथक है, कुचिपुड़ी है, ओडिसी है, मणिपुरी है और मोहिनी अट्टम है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए शून्य की खोज किसने की थी, बताने की कोशिश कीजिए। तो साथियों शून्य की खोज किसने की थी, तो आर्यभट्ट ने की थी। सही जवाब आपका जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा और जिनका आंसर यहाँ पर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आपसे अगर पूछा जाए कि पाई का मान किसने निरूपित किया, तो वो भी आर्यभट्ट ने, और स्थानीय मान प्रणाली किसने दी, तो वो भी आर्यभट्ट ने ही दी। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आपसे क्या पूछा जा रहा है साथियों के निम्नांकित संगीतज्ञों एवं वाद्य यंत्रों के जोड़ों में से कौन सा सही नहीं है, बताइए। तो साथियों कौन सा सही नहीं है, बात करें पन्ना लाल घोष बांसुरी वादक है, निखिल बनर्जी सितार वादक हैं और अमजद अली खान सरोद वादक हैं। लेकिन विलायत खान साथियों ये तबला वादक नहीं है, बल्कि ये सितार वादक हैं। कौन है? सितार वादक हैं। कौन सा सुमेलित नहीं होगा? डी वाला सुमेलित नहीं होगा और यही आपके प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है। चलिए अब उसके बाद देखिए नौवें नंबर का प्रश्न है कि निम्नलिखित में से वह देश कौन सा है जो सार्क का सदस्य नहीं है। तो अगर बात करें इसमें से जो साथियों भारत भी है, पाकिस्तान भी है, म्यांमार भी, सॉरी बांग्लादेश भी है, लेकिन म्यांमार नहीं है, नहीं है तो यही आपका राइट आंसर है। उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि Bharat M M R C A deal के तहत राफेल नामक विमान किस देश से खरीदा है? तो किससे खरीदा है? फ्रांस से खरीदा है। ये आप लोग ध्यान रखेंगे। सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ, बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। चलिए तो कब साथियों पारित हुआ? 2005 में पारित हुआ, इसलिए सही आपका आंसर जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए सेबी के साथियों फुल फॉर्म क्या हो सकती है, बताने की कोशिश कीजिए। देखिए सेबी को हिंदी में कहते हैं भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। ठीक है, अगर बात करें इसकी स्थापना कब की गई तो 12 अप्रैल 1988 को इसकी स्थापना की गई, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें इसकी फुल फॉर्म की तो सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज, क्या securities and exchange board of India साथियों इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। तो जिनका आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर बी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए साथियों कि एन राजम ने किस क्षेत्र में ख्याति प्राप्त की थी, तो साथियों एन राजम ने वायलिन वादन के क्षेत्र में साथियों जो है वो ख्याति प्राप्त की थी। सही जवाब आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा और जिनका आंसर यहाँ पर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए डॉक्टर सलीम डॉक्टर सलीम मोइजुद्दीन अली अब्दुल किसके लिए प्रसिद्ध हैं बताइए, किसके लिए प्रसिद्ध हैं आपसे पूछा जा रहा है। तो साथियों ये एक पक्षी विज्ञानी है। कौन है? पक्षी विज्ञानी है, ये आपको ध्यान रखना है। इसलिए सही जवाब आपका जो होगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। और अगर बात करें डॉक्टर सलीम अली को क्या कहा जाता है तो बर्ड मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है, ये भी कभी-कभी आपसे पूछा जाता है। ठीक है, चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि एक सहकारी समिति में पालन किए जाने वाला सिद्धांत कौन सा है बताइए। तो एक सहकारी समिति में पालन किए जाने वाला सिद्धांत साथियों कौन सा है? तो एक आदमी एक वोट है, ये इस सिद्धांत का नाम है, इसलिए सही जवाब आपका जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए Indira Gandhi memorial tulip garden साथियों कहाँ पर स्थित है? तो ये कहाँ पर है? चंडीगढ़ में, मैसूर में, श्रीनगर में या साथियों दार्जिलिंग में? तो ये कहाँ पर स्थित है? ये साथियों श्रीनगर में स्थित है, इसलिए सही जवाब आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अगर बात करें साथियों शालीमार बाग की और निशांत बाग की, तो ये कहाँ है? ये भी श्रीनगर में ही स्थित है। ठीक है साथियों, चलिए उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि चार साल में एक बार घटने वाली घटना को किस रूप में वर्णित किया जाता है? तो किस रूप में साथियों वर्णित किया जाता है? तो कहा जा सकता है चतुर्वार्षिक कहा जा सकता है। ठीक है साथियों, चतुर्वार्षिक कहा जा सकता है, इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा, और जिनका आंसर यहाँ पर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि वह कौन सा सुरक्षा बल है जो केंद्रीय गृह मंत्रालय के तहत नहीं आता है, यानी कि केंद्रीय गृह मंत्रालय के तहत साथियों कौन कौन सा आता है? तो सशस्त्र सीमा बल आता है, सीमा सुरक्षा बल आता है और भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल आता है। लेकिन रेलवे सुरक्षा बल की अगर बात करें तो ये तो रेल मंत्रालय के अंतर्गत आता है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। एक बात आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, अगर पूछा जाए भारतीय थल सेना के बारे में या भारतीय सेना के बारे में या जल सेना के बारे में या वायु सेना के बारे में, तो ये साथियों तीनों सेनाओं की अगर बात करें तो रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आती हैं, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए कि नायलॉन के आविष्कार के साथ निम्न में से कौन संबंधित है, बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। चलिए देखिए यहाँ पर अगर बात करें तो नायलॉन के आविष्कारक के रूप में साथियों किसे जाना जाता है? तो नाम आपको ध्यान रखना है डॉक्टर वेलेस एच कैराथर्स को जाना जाता है, इसलिए जिनका भी आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर डी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट सही है। अगर बात करें नायलॉन की तो ये मानव के द्वारा तैयार किया गया पहला रेशा है नायलॉन, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है साथियों, चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है, आपसे क्या पूछा जा रहा है कि म्यांमार की मुद्रा क्या है। साथियों बहुत परीक्षा में पूछी जाती है बहुत बार, और ये भी मैं आपको बार बार क्वेश्चन इस प्रकार के करवाता हूँ कि जिनकी राजधानियां हैं मुद्रा इंपॉर्टेंट है। तो म्यांमार की मुद्रा साथियों क्या है? तो म्यांमार की मुद्रा है क्यात, इसलिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। अगर बात करें म्यांमार की राजधानी क्या है तो न्यायपीडो है, ये आपको ध्यान रखना है। म्यांमार का पुराना नाम क्या था? तो बर्मा म्यांमार का पुराना नाम था।
अगर बात करें साथियों टका की, तो ये तो बांग्लादेश की मुद्रा है साथियों टका। और ढाका की अगर बात करें तो ये साथियों राजधानी है बांग्लादेश की। ठीक है साथियों, चलिए अगर बात करते हैं साथियों यहाँ पर रुपया जो है ना, रुपया, रुपए की अगर बात करें तो रुपया कहाँ कहाँ की मुद्रा है? तो मॉरिशस की है, मालदीव की है, श्रीलंका की है, नेपाल की है, ये आपको ध्यान रखना है। जैसे और भारत की भी है, ये तो आपको पता ही है। ठीक है, अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है, पूछा आपसे क्या जा रहा है कि गद्दी कौन है, बताइए। चलिए, तो ये हिमाचल प्रदेश के मेषपाल हैं। कौन है? हिमाचल प्रदेश के मेषपाल हैं, इसलिए सही जवाब आपका जो जाएगा वो किस ऑप्शन के साथ जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए थॉमस कप का संबंध साथियों किससे है, बताने की कोशिश कीजिए। तो थॉमस कप का संबंध किससे है साथियों? बैडमिंटन से है। तो जिनका आंसर यहाँ पर सी है बिल्कुल करेक्ट है। निम्न में से एंटी टैंक निर्देशित मिसाइल फायर एंड फॉरगेट किसे कहते हैं? तो फायर एंड फॉरगेट साथियों किसे कहा जाता है? आपको ध्यान रखना है, नाग को कहा जाता है। ठीक है, नाग को कहा जाता है। सही जवाब आपका जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो साथियों किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा प्रदान किया जाता है। सही आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। और अगर बात करें साथियों दादा साहेब फाल्के पुरस्कार ये भारत सरकार की ओर से सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाता है, ये आपको ध्यान रखना। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि आंग सान सू की कहाँ की मूल निवासी हैं? तो ये कहाँ की मूल निवासी हैं साथियों? म्यांमार की मूल निवासी हैं। म्यांमार का पुराना नाम बर्मा था, यह मैं आपको बता चुका हूँ। और म्यांमार की मुद्रा क्या है और राजधानी नैपीडो है, यह अभी मैंने आपको साथियों बताया था। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा इस समूह से संबंधित नहीं है, बताइए। चलिए देखिए यहाँ पर अगर साथियों हम लोग बात करें, जो अवास्ट है ना, ये एक एंटीवायरस प्रोग्राम है, ठीक है। और जो कैस्परस्की है ना, ये भी साथियों एक एंटीवायरस प्रोग्राम है। लेकिन रैबिट की अगर बात करें तो साथियों ये सबसे अलग हो जाएगा, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। दिल्ली में संसद भवन का निर्माण किस अवधि के दौरान किया गया था? तो साथियों 1921 से 1927 की अवधि के दौरान किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। संसद भवन की अगर बात करें तो इसके वास्तुकार कौन थे? तो एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर इसके साथियों वास्तुकार थे, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। राष्ट्रीय संसद भवन में 144 खंभे हैं साथियों, ठीक है, और 12 गेट हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, आपसे पूछे जा सकते हैं। चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताइए।
चलिए, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसे ब्लैक ब्यूटी कहा जाता है? तो साथियों, ब्लैक ब्यूटी किसे कहा जाता है? आपको ध्यान रखना है, मार्स एक कोयले के रंग का पत्थर जो है इसे ब्लैक ब्यूटी कहा जा सकता है। तो जिनका आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर डी के साथ, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि परवेज मुशर्रफ की जीवन कथा in the line of fire के गुप्त लेखक कौन है, बताइए। चलिए चलिए साथियों, साथियों क्लास को एक बार आप सभी लोग लाइक करके क्लास को एक बार शेयर अवश्य कर देंगे, ठीक है। चलिए तो बात करें अगर इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो हुमायूं गौहर के साथ जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि परवेज मुशर्रफ की जीवन कथा in the line of fire के गुप्त लेखक साथियों कौन है, तो हुमायूं गौहर है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि इनमें से कौन सा जुड़वा नगर नहीं है, बताइए भाई। चलिए कोचीन नहीं है, कोचीन एर्नाकुलम नहीं है, बेंगलुरु मैसूर नहीं है, मुंबई पुणे नहीं है, चेन्नई चिंगलेटुपुर नहीं है, बताइए। चलिए तो यहाँ पर अगर बात करते हैं साथियों, देखिए भारत के जुड़वा नगर कौन से पूछे जा रहे हैं, कौन से हैं, ठीक है। भारत के जुड़वा नगर कौन से हैं, तो साथियों इसमें से अगर बात करें कोचीन और एर्नाकुलम जो है ये भारत के जुड़वा नगर हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है साथियों। इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर किस ऑप्शन के साथ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपको ध्यान रखना है, क्या दिया जा रहा है कि अंटार्कटिका में तीसरे भारतीय शोध केंद्र की स्थापना किस नाम से की गई है, तो किस नाम से साथियों की गई है, भारतीय नाम से की गई है, इसलिए सही जवाब आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि न्यूमिस्मेटिक्स किसका अध्ययन है, बताइए। देखिए न्यूमिस्मेटिक्स जो होता है ना, ये साथियों न्यूमिस्मेटिक्स को मुद्रा शास्त्र भी कहा जाता है। और ये अगर बात करें साथियों किसका अध्ययन है, तो ये साथियों सिक्कों का अध्ययन है, ये आपको ध्यान रखना है। सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। अगर बात करें पेडोलॉजी किसका अध्ययन है, तो मिट्टी का अध्ययन है। ऑर्निथोलॉजी किसका अध्ययन है साथियों, तो पक्षियों का अध्ययन है। और वायरोलॉजी किसका अध्ययन है, तो वायरस का अध्ययन है। ये तीन पॉइंट आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि सैनिक व सामान को अधिक ऊंचाई पर पहुंचाने सहित अपनी संचालन क्षमता बढ़ाने के लिए भारत ने अत्यधिक सशक्त हेलीकॉप्टर वायुसेना में औपचारिक रूप से शामिल किया है। इसका नाम साथियों क्या है, तो इसका नाम क्या है, नाम आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि एम आई सत्तर वी फाइव इसका नाम है। क्या सत्तर वी फाइव इसका नाम है, ये नाम आप लोग अपने जहन में एक बार ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ठीक है, तो देखिए राजा राव की अगर बात करें तो ये तो तेलुगु भाषा से संबंधित है, बिल्कुल सही। गोविंद देशपांडे की बात करें तो ये मराठी भाषा से संबंधित है। अगर सुब्रमण्यम भारती की बात करते हैं तो यह तमिल कवि हैं, लेकिन तारा शंकर बंदोपाध्याय की बात करते हैं साथियों तो गुजराती भाषा से संबंधित नहीं है। क्यों? क्योंकि ये साथियों बांग्ला साहित्यकार हैं, इसलिए गलत कौन सा होगा साथियों? ऑप्शन नंबर डी वाला होगा और यही आपका राइट आंसर है। उसके बाद देखिए पंडित राम नारायण ने निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया है? तो किसमें किया है? शास्त्रीय संगीत में किया है। ये आपको ध्यान रखना है, परीक्षा में आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। उसके बाद देखिए फेडरेशन कप का संबंध साथियों किससे है? तो फेडरेशन कप का संबंध साथियों किससे है बताने की कोशिश कीजिए। देखिए ना तो कुश्ती से है, ना वाटर पोलो से और ना ब्रिज से है साथियों, किससे है? तो आपको ध्यान रखना है फुटबॉल से है, ये आपको ध्यान रखना है। फेडरेशन कप का संबंध फुटबॉल से है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का क्या उद्देश्य नहीं है, तो यह देखना होगा साथियों क्या क्या इसके उद्देश्य हैं। तो दूर संचार का विस्तार बिल्कुल सही, प्राकृतिक संपदा की खोज बिल्कुल सही, देश की सुरक्षा की निगरानी करना या मौसम की जानकारी प्राप्त करना। तो साथियों देश की सुरक्षा ये इसलिए कहा नहीं जा सकता, ठीक है, इसलिए ये एक इसका उद्देश्य नहीं है साथियों, तो इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। और जिनका भी आंसर यहाँ पर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। अगर बात करें साथियों भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक किसे कहा जाता है, तो डॉक्टर विक्रम भाई साराभाई को कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना। और भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहाँ है, तो बेंगलुरु में है। उसके बाद देखिए साथियों के जनगणना 2011 के अनुसार न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य साथियों कौन सा है, तो बताने की कोशिश करेंगे कौन सा है, आपको ध्यान रखना है बिहार है, इसलिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। जनांकिकी अंतराल शब्द क्या सूचित करता है, तो जनांकिकी अंतराल शब्द साथियों क्या सूचित करता है, जन्म व मृत्यु दर के बीच अंतर ये साथियों बताता है, इसलिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। चलिए भाई अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि साथियों भारत ने पिछली बार किस ओलंपिक खेल में हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था, तो कब जीता था साथियों? भारत ने पिछली बार 1980 में जो साथियों मॉस्को ओलंपिक में हुए थे इसमें हॉकी का स्वर्ण पदक जीता था, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। उसके बाद देखिए लोक नृत्य और राज्यों के युग्मों में कौन सा एक सुमेलित नहीं है, बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। चलिए चलिए भाई देखिए साथियों नीचे से अगर यहाँ पर हम लोग बात करें ना, तो बाउल की अगर बात करें साथियों तो ये तो पश्चिम बंगाल का है साथियों। उसके अलावा कजरी की बात करें तो उत्तर प्रदेश का है, तमाशा की बात करें तो महाराष्ट्र में किया जाता है, लेकिन झूमर की अगर बात करें तो ये झारखंड में नहीं किया जाता है। अब नहीं किया जाता है तो यही साथियों सुमेलित नहीं होगा, नहीं होगा, तो यही आपका राइट आंसर हो जाता है। उसके बाद देखिए जंप बॉल शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है बताइए। देखिए जंप बॉल की अगर बात करें तो ये बास्केटबॉल से संबंधित है, इसलिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए भारत में प्रिंस ऑफ वेल्स संग्रहालय का नया नाम निम्नलिखित में से क्या है? तो भारत में प्रिंस ऑफ वेल्स संग्रहालय का नया नाम साथियों छत्रपति शिवाजी संग्रहालय है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। यूएसए इतिहास के वह एकमात्र राष्ट्रपति कौन है जिन्होंने आज तक दो बार गैर निरंतर अमेरिकी राष्ट्रपति के रूप में पदभार संभाला है? तो उनका नाम क्या है? इनका नाम आप लोग ध्यान रखेंगे, ग्रोवर क्लीवलैंड इनका नाम है। ये परीक्षा में आपसे प्रश्न साथियों पूछा जा सकता है। उसके बाद देखिए कि नेपाल की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी बताइए। चलिए, तो कौन थी साथियों? विद्या देवी भंडारी, ये नेपाल की पहली महिला राष्ट्रपति थी, इसलिए आंसर जिनका भी ऑप्शन नंबर बी के साथ है तो बिल्कुल करेक्ट है। अगर बात करें नेपाल के पहले प्रधानमंत्री कौन थे तो तुलसी गिरी थे, ये आपको ध्यान रखना है। नेपाल की राजधानी की अगर बात करें तो काठमांडू नेपाल की राजधानी है। आईपी एड्रेस यानी कि आईपी के पता के बिंदुदार बिंदुदार दशमलव प्रारूप में हर सेट को क्या कहा जाता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो क्या कहा जाता है? ऑक्टेट कहा जाता है, इसलिए सही जवाब आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए रेलगाड़ियों के संबंध में संक्षिप्त नाम का यानी कि आर एल डब्ल्यू एल का पूरा रूप क्या है? तो साथियों आर एल डब्ल्यू एल की अगर बात करते हैं ना तो इसकी फुल फॉर्म क्या हो जाएगी ये आपको बताना है, बताइए। चलिए, तो रिमोट लोकेशन वेटिंग लिस्ट हो जाएगी। क्या हो जाएगी साथियों? रिमोट लोकेशन वेटिंग लिस्ट हो जाएगी। तो जिनका आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर बी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए उसके बाद देखिए फेडरेशन कप किस खेल से संबंधित है आपसे पूछा जा रहा है। देखिए साथियों ये दो जो क्वेश्चन है ना, ये अभी जितने लगभग 48 क्वेश्चन आपको पढ़ाए गए हैं ये उनमें से है बीच साथियों, ठीक है। तो अब आप लोग जल्दी से बता दीजिए कि फेडरेशन कप किस खेल से संबंधित है, बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। तो साथियों ये तो फुटबॉल से संबंधित है, लेकिन यहाँ पर फुटबॉल लिखा नहीं, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। अगर बात करें साथियों भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का क्या उद्देश्य नहीं है, तो ये भी साथियों मैं आपको इसी क्लास में करवा चुका हूं। तो मुझे देखना है कि आपकी माइंड पावर साथियों कितनी है कि अभी का पढ़ा हुआ आप याद रख पाते हैं। अगर याद रख पाते हैं तो बताइए इसका राइट आंसर साथियों क्या होगा। देखिए भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का उद्देश्य तो दूरसंचार का विस्तार करना है ही, प्राकृतिक संपदा की खोज करना भी है, क्या देश की सुरक्षा की निगरानी करना है? तो साथियों नहीं है, ये इसका एक उद्देश्य नहीं है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। और जिनका आंसर यहाँ पर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। तो साथियों ये 50 प्रश्न, उम्मीद करता हूँ क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो क्लास को एक बार लाइक करके क्लास को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।